सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल क्रेजी जीके ट्रिक और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज को देखिए आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की प्रमुख दर्राओं की। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, यहाँ से भी देखिए अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलता है। मैं आपको देखिए इस वीडियो में ट्रिक के माध्यम से याद कराऊंगा कि भारत की प्रमुख दर्राएं जो है वो किन किन राज्यों में स्थित हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। अगर फ्रेंड्स आपको इस टॉपिक का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप क्रेजी जीके ट्रिक का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर हमने ऑप्शन दे रखा है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि दर्रा किसे कहा जाता है। तो देखिए, किसी पर्वत या पहाड़ी में स्थित उसका निचला भाग जो होता है वो क्या कहलाता है, दर्रा कहलाता है। किसी पर्वत या पहाड़ी में स्थित उसका निचला भाग दर्रा कहलाता है। समझ में आया आपको? अब देखिए हम एक एक स्टेट वाइज चलेंगे कि किस राज्य में कौन कौन सी प्रमुख दर्राएं जो है वो स्थित है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेंड्स सिक्किम राज्य की। देखिए सिक्किम में दो प्रमुख दर्राएं हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा। यहां से देखिए एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा जो है वो सिक्किम में स्थित है। अब देखिए कुछ समय के लिए तो हमको याद हो जाता है, बट हम देखिए लंबे समय में इसको भूल जाते हैं, तो इसको हम ट्रिक से याद करेंगे। देखिए ट्रिक क्या है, आपको देखिए ये वर्ड को कंटिन्यूसली 15 से 20 बार बोलना है। क्या बोलना है आपको? नाथू सिख, नाथू सिख, नाथू सिख। ये आपको 15 से 20 बार, जितनी बार आप इसको बोलेंगे उतनी बार आपके ये जीबान पे अच्छे से सेट हो जाएगा। वैसे ही आपको बोलना है जेल सिख, जेल सिख, जेल सिख। देखिए फ्रेंड्स ये ट्रिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और 100% काम करेगी। आप जब लास्ट में क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगाओगे तब आपको देखिए समझ में आएगा कि ट्रिक जो है वो किस तरीके से काम करती है। ओके, तो आपको क्या बोलना है, नाथू सिख, नाथू सिख, जेल सिख, जेल सिख। ये वीडियो को पॉज करके कंटिन्यूसली 20 से 25 बार अच्छे से बोल लीजिए। क्लियर? तो नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा जो है वो सिक्किम में स्थित है। एग्जाम में देखिए कभी क्वेश्चन आया कि नाथुला दर्रा कहां पर स्थित है और आपको ऑप्शन दे रखा है अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, सिक्किम, ये आपको ऑप्शन दे रखा है। तब आपको क्या करना है, सभी के साथ में मैच करके देखना है। जैसे कि नाथू अरुण मैच ही नहीं हो रहा क्योंकि आपने ये कभी बोला ही नहीं है। नाथू मणि ये भी आपने कभी बोला ही नहीं है। नाथू सिख, तो देखिए यहां पर आपको लगेगा कि ये वर्ड मैंने बहुत बार बोला है, मतलब आपको वो मैच होता हुआ दिखेगा, तो आपका आंसर जो है वो इजीली समझ में आ जाएगा। क्लियर? इसकी प्रैक्टिस देखिए लास्ट में हम क्वेश्चन आंसर टेस्ट में भी करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की। तो अरुणाचल प्रदेश में भी देखिए दो दर्रा हैं, कौन कौन सी? एक है बॉमडिल्ला दर्रा और है दीफू दर्रा। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी ट्रिक क्या है, बोम अरुण बोम अरुण आपको 20-25 बार अच्छे से बोल लेना है। उसी तरीके से दफा अरुण दफा अरुण आपको बोलना है।
अरुण ने बॉम्ब बनाया तो उसको लोगों ने दफ़ा कर दिया। तो ऐसा बोलना है आपको कि बॉम्ब अरुण बॉम्ब अरुण बॉम्ब अरुण, दफ़ा अरुण दफ़ा अरुण दफ़ा अरुण दफ़ा अरुण। ये आपको बार बार बीस पच्चीस बार अच्छे से बोल लेना है। ठीक है? ये सारे वर्ड जो होंगे, वो आपके जीवन पर अच्छे से सेट हो जाएँगे। आप कभी ऐसा नहीं बोलोगे कि बोम मणि बोम मणि। ये आपने कभी बोला ही नहीं है तो आपको वो सही लगेगा ही नहीं एग्ज़ाम में। आपको बॉम अरुण, बॉम बनाया था अरुण ने तो दफ़ा अरुण, ये आपको पूरा मैच होता हुआ समझ में आएगा। अब देखिए हम बात करते हैं अगले राज्य की जो कि है मणिपुर। मणिपुर में देखिए एक दर्रा आपको दिमाग में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तुजू दर्रा। तुजू दर्रा जो है, ये मणिपुर में स्थित है और हमारी ट्रिक क्या है फ्रेंड्स, आपको बोलना है कंटिन्यूसली तुजू मणि तुजू मणि तुजू मणि। क्या बोलना है आपको? तुजू मणि। तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, तुजू मणि तुजू मणि आप इसको बोल लीजिए, पंद्रह बीस बार अच्छे से बोल लीजिए, आपके ये जुबान पर अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए कोई भी मेहनत नहीं है इसको याद करने के लिए, बस आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है जो मैं बता रहा हूँ। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड में देखिए तीन प्रमुख दर्रा हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नीति दर्रा, माना दर्रा और लिपुलेख दर्रा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए हमारी ट्रिक क्या होगी, आपको ऐसा बोलना है नीति उतरा माना उतरा लिपु उतरा। क्या बोलना है? नीति उतरा माना उतरा लिपु उतरा। नीति उतरा माना उतरा लिपु उतरा। कंटिन्यूसली इसको बोलते जाइए, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। इसमें ध्यान रखिएगा लिपुलेख दर्रा का उपयोग जो है वो कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए किया जाता है। ये भारत और चीन के बीच पहला सीमा व्यापार पॉइंट भी है लिपुलेख दर्रा। ठीक है, कहां पर स्थित है ये? उत्तराखंड में। लिपु उतरा लिपु उतरा लिपु उतरा, आप इसको बार बार बोल लीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आपके दिमाग में तुरंत क्लिक हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं हम हिमाचल प्रदेश की। देखिए हिमाचल प्रदेश में इंपॉर्टेंट है शिपकिला दर्रा। शिपकिला दर्रा जो है वो कहां पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। तो इसको कैसे याद रखना है? देखिए आपको ऐसा बोलना है शिप हिम। किसी प्रोडक्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हैं तो क्या बोलते हैं? शिप हिम, भेजना। तो उसी तरीके से देखिए आप इसको बोल लीजिए ship him ship him ship him, continuously इसको बोल लीजिए तो आपके देखिए दिमाग में ये वर्ड जो है अच्छे से सेट हो जाएगा कि शिपकिला दर्रा जब भी आएगा आपके दिमाग में आ जाएगा शिप हिम, मतलब हिमाचल प्रदेश में। क्लियर? इसमें देखिए हिमाचल प्रदेश में एक और दर्रा है, कौन सी? रोहतांग दर्रा। रोहतांग दर्रा देखिए ये सभी को पता ही है, तो इसमें हमको ट्रिक से याद करने की जरूरत नहीं है कहाँ पर स्थित है हिमाचल प्रदेश में। बहुत ही देखिए फेमस टूरिस्ट पॉइंट है रोहतांग दर्रा, तो आपको देखिए इजीली ये याद हो जाएगा, इसमें हमको कोई भी ट्रिक लगाने की जरूरत नहीं है। इसके बाद देखिए बात करते हैं फ्रेंड्स लद्दाख की। लद्दाख में आता है देखिए कारकोरम दर्रा। तो कारकोरम दर्रा को देखिए ऐसे याद रखना है, कार लद्दा कार लद्दा कार लद्दा, हमको इसको बोल लेना है अच्छे से। देखिए बहुत ही सिंपल ट्रिक है, कोई भी इसमें मेहनत करने की आपको जरूरत नहीं है, जितना बता रहा हूँ बस आप उतना करते जाइए। कार लद्दा कार लद्दा कंटिन्यूसली इसको अच्छे से बोल के प्रैक्टिस कर लीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं देखिए जम्मू कश्मीर की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है।
तो यहाँ पर देखिए तीन दर्राओं को आपको दिमाग में रखना है। जम्मू कश्मीर में आती है एक देखिए बुर्जिल दर्रा, बनिहाल दर्रा और जोजिला दर्रा। ये तीनों दर्राएँ जो है वो जम्मू कश्मीर में आती है। तो आपको देखिए कैसे याद रखना है। जम्मू कश्मीर में बहुत ही ज़्यादा ठंड होती है तो आपको ऐसे ध्यान रखना, बुर्जी जम गई। इतनी ठंड थी कि वहाँ पर बुर्जी जम गई। किसी व्यक्ति का वहाँ पर ननिहाल था तो वो भी जम गया। और जम्मू कश्मीर के जितने भी ज़िले हैं वो भी जम गए। तो ऐसे बोलना है इसको, बुर्जी जम गई, ननिहाल जम गया और जिला जम गया। ठीक है? इसको आप बोल बोल के प्रैक्टिस कर लीजिए। तो बुर्जिल दर्रा जम्मू कश्मीर में, बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में, जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में। ठीक है? इसमें एक इंपॉर्टेंट नोट ध्यान रखिएगा, जोजिला दर्रा जो है वो श्रीनगर को लेह से कनेक्ट करती है। ठीक है? लेह जो कि लद्दाख की राजधानी, उसको श्रीनगर से कनेक्ट करती है कौन सी? जोजिला दर्रा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ से देखिए क्वेश्चन पूछा गया था एसएससी में। ठीक है? तो यहाँ पर देखिए ये ट्रिक वाला सेक्शन कंप्लीट होता है। कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन और मैं आपको दे देता हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। महाराष्ट्र में देखिए दो दर्राएँ आपको दिमाग में रखना है, एक थालघाट दर्रा और भोरघाट दर्रा। इसको ट्रिक से याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। थालघाट दर्रा और भोरघाट दर्रा जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है। और पालघाट दर्रा जो है ये देखिए फ्रेंड्स कहाँ पर स्थित है? केरल में स्थित है। पालघाट दर्रा केरल में स्थित है। केरल और तमिलनाडु को कनेक्ट करती है पालघाट दर्रा। ये दर्रा जो है नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य में स्थित है। कौन सी दर्रा? पालघाट दर्रा। थालघाट और भोरघाट कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। और पालघाट दर्रा कहाँ पर स्थित है? केरल में स्थित है। मैप में देख लीजिए फ्रेंड्स, अच्छे से इस इमेज को अपने दिमाग में फिट कर लीजिए। मैप से आपको ये इजीली याद हो जाएगा। पालघाट दर्रा कहाँ पर आती है? केरल में आती है। इसके अलावा देखिए एक क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा गया था तो ध्यान रखिएगा, खैबर दर्रा। खैबर दर्रा जो है, ये दर्रा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की बॉर्डर पर स्थित है और इसी दर्रे से आर्यों ने भारत में प्रवेश किया था। किस दर्रे से? खैबर दर्रा से। ठीक है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान बॉर्डर पर स्थित है। उस समय पाकिस्तान जो था वो भारत का हिस्सा हुआ करता था और आर्यों ने जिस दर्रे से भारत में प्रवेश करा था वो कौन सी थी? खैबर दर्रा थी। लास्ट पॉइंट देखिए फ्रेंड्स, चांगला दर्रा की बात करेंगे तो देखिए इसको हम मीनिंग से याद कर लेंगे। चांग का मतलब होता है देखिए लद्दाख में उत्तरी, मतलब उत्तर, और ला का मतलब होता है पहाड़ी दर्रा। तो चांगला दर्रा मतलब उत्तरी पहाड़ी दर्रा। तो सबसे उत्तर में तो देखिए आता है हमारा लद्दाख, तो ये कहाँ पर स्थित होगी? लद्दाख में स्थित है चांगला दर्रा। ठीक है, इसको आप मीनिंग से याद कर सकते हैं, बहुत ईजी आपको समझ में आ जाएगा। ये जो चांगला दर्रा है, ये दर्रा लद्दाख को तिब्बत से कनेक्ट करती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारा ये थ्योरी सेक्शन जो है ट्रिक वाला वो कंप्लीट होता है। I hope आपने देखिए जो मैंने बताया वो ध्यान से सुना होगा। अब बारी है देखिए हमारी ट्रिक कितनी सक्सेसफुल है इसको टेस्ट करने की। तो हम लास्ट ईयर जो भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए इस टॉपिक से, वो सारे क्वेश्चन का देखिए एक टेस्ट लगाएँगे और जो भी हमारी ट्रिक थी उस ट्रिक को देखिए हम आजमा के देखेंगे कि ये ट्रिक सक्सेसफुल है या नहीं है। तो चलिए टेस्ट की ओर चलते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन है, लिपुलेख दर्रा स्थित है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश। तो बस यहाँ पर मैच करके देख लीजिए आप। लिपू जम्मू, ये हमने बोला था क्या? आपको ऐसा लग रहा है वर्ड नहीं बोला था। लिपू हिम, ये भी देखिए वर्ड हमने कभी नहीं बोला। लिपू उतरा, देखिए लिपू उतरा लिपू उतरा बार बार हमने प्रैक्टिस करी थी तो ये मैच होता हुआ हमको दिख रहा है। तो मतलब लिपू लेक दर्रा कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। सी आंसर। तो बस इस तरीके से देखिए आपको मैच करना है और बड़ी आसानी से आप आंसर तक देखिए पहुँच जाएँगे। निम्नलिखित पर्वतीय दर्राओं का सही पश्चिम से पूर्व का क्रम होगा। देखिए फ्रेंड्स, पश्चिम से पूर्व की तरफ हमको देखना है, ठीक है। ये हो गया हमारा देखिए वेस्ट और ये हो गया हमारा ईस्ट। यहाँ पर देखिए शिपकिला दर्रा, शिपकिला दर्रा मतलब देखिए हमने इसको ट्रिक से याद करा था, शिप हिम, शिप हिम बोला था हमने बार बार, तो मतलब हिमाचल प्रदेश में है ये, ठीक है। नाथुला दर्रा, तो नाथू सिख, नाथू सिख हमने बोला था, मतलब ये कहाँ पर है? सिक्किम में स्थित है। इसके बाद देखिए बॉमडिला दर्रा, बॉम अरुण, बॉम अरुण, दफा अरुण, दफा अरुण, मतलब दीफू दर्रा और बॉमडिला दर्रा ये कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में, हमने प्रैक्टिस करी थी। तो बॉमडिला मतलब अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। लिपू लेक, लिपू लेक दर्रा कहाँ पर स्थित है? लिपू उत्तरा मतलब उत्तराखंड में स्थित है। तो बस अब इसको वेस्ट से ईस्ट की तरफ देखिए हमको जमाना है। तो वेस्ट में देखिए कौन सा आएगा सबसे पहले? हिमाचल प्रदेश, मतलब एक नंबर, ठीक है। उसके बाद देखिए कौन सा आएगा? लिपू लेक दर्रा उत्तराखंड आएगा, मतलब चार नंबर। उसके बाद आएगा सिक्किम का नाथुला दर्रा, मतलब दो नंबर, और फिर आएगा अरुणाचल प्रदेश मतलब बॉमडिला तीन नंबर। तो एक चार दो तीन, तो ये आंसर देखिए सी आंसर हमारा यहाँ पर सही होगा। बहुत ही आसान तरीके से आप आंसर जो है वो ऑप्शन से निकाल लोगे। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। नीति माना क्या है? नीति माना क्या है फ्रेंड्स? दर्रा है। बी आंसर। माना दर्रा स्थित है, तो हमने देखिए प्रैक्टिस करी थी, माना उतरा, नीति उतरा, लिपू उतरा, तो माना मतलब कहाँ पर? उत्तराखंड, तो यहाँ पर बी आंसर। उत्तर प्रदेश से लेकर देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर कोई भी दर्रा नहीं है। रोहतांग दर्रा अवस्थित है। रोहतांग दर्रा देखिए फेमस टूरिस्ट प्लेस है ये तो, तो हिमाचल प्रदेश ए आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? नाथुला दर्रा अरुणाचल प्रदेश। देखिए नाथू सिख, नाथू सिख हमने बोला था, तो ये अरुण के साथ तो मैच हो ही नहीं रहा है। नाथू अरुण ये तो हमने कभी बोला ही नहीं है, तो मतलब ए वाला आंसर जो होगा वो सुमेलित नहीं होगा। बाकी देखिए लिपू उतरा बिल्कुल सही है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश बिल्कुल सही है, और पालघाट केरल में बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ए वाला आंसर जो है वो सुमेलित नहीं है। पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य में स्थित है? तो मैंने आपको बताया था अन्नामलाई और नीलगिरी पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है पालघाट। बी आंसर।
निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए शिपकिला हिमाचल, शिप हिम बिल्कुल मैच हो रहा है। बोमडिल्ला अरुणाचल प्रदेश, बॉम अरुण बॉम अरुण, दफा अरुण, ये भी मैच हो रहा है। नाथुला मेघालय, ये देखिए गलत है। नाथू सिख नाथू सिख हमने बोला था मतलब सिक्किम में स्थित है, मेघालय तो कहीं से कहीं तक पिक्चर में ही नहीं है तो सी आंसर सुमेलित नहीं होगा। ओके, इसके बाद देखिए जोजिला जम्मू कश्मीर, जोजिला तो जम्मू कश्मीर के जिले जम गए थे, बुर्जी जम गई थी, ननियाल जम गया था और जिला जम गया था, हमने प्रैक्टिस करी थी, ठीक है। तो उस तरीके से देखिए बड़ी आसानी से आंसर हमारा निकल गया। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। कारकोरम दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? कारकोरम दर्रा, देखिए कार लद्दाख, कार लद्दाख, कार लद्दाख बार बार हमने प्रैक्टिस करी थी, तो ये तो लद्दाख में स्थित है, बी आंसर। देखिए फ्रेंड्स, एक बार आपने अच्छे से प्रैक्टिस करी होगी तो बिल्कुल आप आसानी से आंसर जो है वो निकाल सकते हो, ठीक है। मैं आपको एक्सप्लेन कर करके इसलिए बता रहा हूँ कि आप भी उसी तरीके से सॉल्व करो जिस तरीके से मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। उससे आप देखिए आने वाले टाइम में आपको रिवीजन करने की भी जरूरत नहीं होगी, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आप सीधे आंसर तक पहुंच जाओगे। ओके, बार बार रिवीजन करने का स्टूडेंट के पास वैसे भी टाइम होता नहीं है, और ये बहुत छोटा सा टॉपिक है पर एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछ लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? लिपुलेख उत्तराखंड बिल्कुल सही है, बार बार हमने प्रैक्टिस कर ली है। रोहतांग हिमाचल प्रदेश, ये भी बिल्कुल सही है। पालघाट दर्रा केरल में स्थित है। नाथुला अरुणाचल प्रदेश, देखिए नाथू सिख, डी आंसर सुमेलित नहीं होगा। निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? बोमडिल्ला अरुणाचल प्रदेश बिल्कुल सही। जेलेपला सिक्किम, देखिए जेल सिख, जेल सिख, नाथू सिख, नाथू सिख हमने बोला था तो ये भी बिल्कुल सही है। माना और नीति दर्रा उत्तराखंड में बिल्कुल सही। शिपकिला जम्मू कश्मीर में, देखिए शिप हिम हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में नहीं है, तो डी आंसर सुमेलित नहीं होगा। ओके, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? तो किस दर्रे से? खैबर दर्रा से। अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पर स्थित है खैबर दर्रा। हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ए आंसर बिल्कुल सही। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिम घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? देखिए पश्चिम घाट ये भारत का दक्षिण का हिस्सा, इसमें देखिए यहाँ पर बात की जा रही है इस पश्चिम घाट की। तो इस पश्चिम घाट में देखिए थालघाट, भोरघाट और पालघाट, ये तीनों देखिए पश्चिम घाट पर्वतमाला में स्थित हैं, जबकि पिपली घाट जो है ये अरावली में आता है। तो ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये पश्चिम घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? तो पिपली घाट दर्रा ध्यान रखिएगा अरावली पर्वत श्रेणी में स्थित है, डी आंसर। पालघाट दर्रा निम्न में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? पालघाट दर्रा देखिए कहां पर स्थित है? केरल में, और केरल और तमिलनाडु को कनेक्ट करता है, ए आंसर। तुजू दर्रा भारत को किससे जोड़ता है? देखिए तुजू दर्रा जो है ये कहां पर स्थित है? तुजुमणि, तुजुमणि हमने बोला था मतलब मणिपुर, और मणिपुर लगता है म्यांमार से, तो मतलब म्यांमार को जोड़ता है भारत से तुजू दर्रा, बी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
निम्नलिखित में से कौन दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? देखिए फ्रेंड्स, सिक्किम की बात हो रही है तो नाथुला और जेलेपला दर्रा जो है ये सिक्किम में स्थित है। नाथू सिख नाथू सिख, जेल सिख जेल सिख हमने प्रैक्टिस करी थी, तो ये सिक्किम में बी आंसर। सुप्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा गुजरती है, तो मैंने आपको बताया था लिपुलेख दर्रा, बी आंसर। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? लिपुलेख उत्तराखंड में बिल्कुल सही, नाथुला अरुणाचल प्रदेश, देखिए नाथू सिख बी आंसर जो होगा वो सुमेलित नहीं होगा। रोहतांग हिमाचल प्रदेश में और पालघाट केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, खेबर का दर्रा कहाँ पर है? खेबर दर्रा कहाँ पर है? देखिए पाकिस्तान में स्थित है, डी आंसर। निम्नलिखित दर्राओं में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? देखिए ये एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया था, काफी इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया था जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रा जो है वो श्रीनगर और लेह को कनेक्ट करता है। ये आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। जो लास्ट ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन हमने बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिए हैं। आई होप आपने भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर लिया होगा। तो ट्रिक की एक बार अच्छे से प्रैक्टिस और कर लीजिए, उसके बाद आपको बार बार इसका रिवीजन करने की जरूरत नहीं होगी। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, बड़ी आसानी से आप सही आंसर टिक करके आओगे। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको ट्रिक अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा आपको उसका बेनिफिट मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।